जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल सरकारी नौकरी मेकर में। आज हम लोग airforce y group का जीके जीएस का जो सेट पेपर टू है उसको करेंगे। टोटल इसमें 10 बहुत ज़्यादा जरूरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करवाएंगे आप सभी को। ये सारे क्वेश्चन जो है पॉलिटी के क्वेश्चन है और बहुत ज़्यादा रिपीटेड है पिछले टर्म में जितने भी डिफेंस के एग्जाम है सभी में, ठीक है। तो आपको यहाँ पर दसों क्वेश्चन का सेट मारना है। अगर आप इसमें सात से प्लस क्वेश्चन अगर करते हैं तो समझिए आप बहुत अच्छे तैयारी करके रखें, और अगर सात से कम करते हैं तो मतलब आप, आपको अभी भी तैयारी करने की ज़रूरत है। तो चलिए हम शुरू करते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि सभी बच्चों को उनका तैयारी का लेवल पता चल सके, ठीक है। हमारा सबसे पहला क्वेश्चन जो है यहाँ पर बी आर अंबेडकर और महात्मा गांधी के मध्य सन 1932 में यहाँ पर ध्यान रखना है में हस्ताक्षरित पूना समझौता में प्रावधान क्या था, ठीक है। आप सभी को यहाँ पर बताना है इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। आप सभी को कम से कम दो सेकंड का या तो वक्त मिलेगा या आप इस वीडियो को पाउज करके भी उसका आंसर लगा सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर इसका क्या आंसर होगा आप सभी को बताना है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, निम्न वर्गों के लिए आरक्षण सहित संयुक्त निर्वाचन क्षेत्र का, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन डी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। आप सभी अपने कॉपी में स्कोर करते चलेंगे, जो भी इस आंसर को करेक्ट किए हुए वो अपना कॉपी में एक नंबर जोड़ लेंगे, ठीक है। अब हम चलेंगे अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। सेकंड क्वेश्चन जो कि हमारा है क्वेश्चन नंबर सेकंड, संघीय प्रणाली का पहला प्रयास भारत सरकार अधिनियम द्वारा कब किया गया था? बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसका जो ईयर है वो आंसर मैं बता देंगे आपको। इसका जो ईयर है उससे भी रिलेटेड बहुत ज़्यादा अधिनियम पास किए गए थे उस वक्त, तो उनसे भी रिलेटेड क्वेश्चन आपको आगे वीडियो में बताया जाएगा, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हमारा 1935 में इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। जिसका भी आंसर करेक्ट हो गया होगा वो अपने कॉपी में दो नंबर ऐड कर लेंगे, ठीक है। और जिनका गलत हो गया होगा वो वन ही रखेंगे क्योंकि पहले क्वेश्चन का उनका अगर सही था तो सिर्फ। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग चलेंगे क्वेश्चन नंबर थ्री की ओर। तो क्वेश्चन नंबर थ्री है, संविधान सभा पुनर्गठित में देसी रियासतों के लिए कितने प्रतिनिधि थे? संविधान सभा में देसी रियासतों के लिए कितने प्रतिनिधि थे? बहुत ज़्यादा कंफ्यूज करने वाला क्वेश्चन है और हमको उम्मीद है बच्चे का ज़्यादा कंफ्यूज नहीं करेंगे और इसका करेक्ट आंसर कोशिश करेंगे मारने का, ठीक है। तो आपको इसका करेक्ट आंसर बताना है, संविधान सभा में देसी रियासतों के लिए कितने प्रतिनिधि थे? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी सत्तर थे, ठीक है। टोटल सत्तर थे। तो अगर आपका ये भी क्वेश्चन सही है तो आप यहाँ पर थ्री जोड़ के आगे चलेंगे, ठीक है। हम अपने क्वेश्चन नंबर फोर की ओर चलते हैं। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सारे क्वेश्चन पॉलिटी से लिए गए हैं जो कि पिछले साल रिपीटेड है, ठीक है। तो इसको बहुत ज़्यादा ध्यान से आपको करते चलना है। क्वेश्चन नंबर चौथा जो है हमारा, संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार कौन थे, ठीक है। कॉन्स्टिट्यूशनल एडवाइजर कौन थे, आप सभी को इसका आंसर बताना है। बहुत ही ज़्यादा फेमस क्वेश्चन है, आप सभी को बताना है यहाँ पर क्या इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा वेनेगल नरसिंहा राव, ठीक है। वेनेगल नरसिंहा राव इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नंबर आपको खुद को देते जाना है और आगे बढ़ते जाना है, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर फाइव है हमारा, संविधान सभा में कितने उपस्थिति सदस्यों ने संविधान पर हस्ताक्षर किया था? बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और 2019 के एयरफोर्स वाले y group में ये क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। आप सभी को यहाँ पर बहुत ध्यान से एक एक क्वेश्चन को मारना है, यहाँ पर आपको इसका करेक्ट आंसर बताना है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दो सौ चौरासी, ठीक है। इसका correct answer option number B हो जाएगा दो सौ चौरासी। चलिए हम अपने अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। जिनका भी पाँच नंबर अगर आ गया है, फाइव प्लस अगर जाएगा उनका, तो बहुत बढ़िया वो कर रहे हैं। अभी आगे हम लोग देखते चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धर्मनिरपेक्षता का अर्थ क्या होता है, ठीक है। धर्मनिरपेक्षता का अर्थ क्या होता है आप सभी को बताना है। इसका करेक्ट आंसर, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, राज्य सरकार द्वारा किसी धर्म को स्वीकार नहीं करना। यहाँ ऑप्शन नंबर सी हमारे यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। जिन भी बच्चों का करेक्ट है वो अपने कॉपी में छह जोड़ लेंगे और आगे बढ़ेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग चलेंगे क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर। बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 द्वारा प्रस्तावना में किस शब्द को नहीं जोड़ा गया था, ठीक है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। 2020 में जो एयरफोर्स का क्वेश्चन आया था उसमें पॉलिटी से यही क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। सेकंड शिफ्ट का ये जहां तक हमको याद आ रहा है ये क्वेश्चन है, ठीक है। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सेवन है, बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 द्वारा प्रस्तावना में किस शब्द को नहीं जोड़ा गया था, आप सभी को यहाँ पर बताना है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, गुट निरपेक्ष, ठीक है। गुट निरपेक्ष यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब हम लोग चलेंगे अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, question number eight. Question number eight में हम लोग देखेंगे यहाँ पर संविधान की प्रस्तावना सभी भारतीय नागरिकों को निम्न में से कौन सा एक उपलब्ध कराने के लिए वैध नहीं है, ठीक है। यहाँ पर आप सभी को बताना है कौन सा एक ऐसा नागरिक का अधिकार है या प्रस्तावना है जो कि उपलब्ध नहीं करवाया जाता है संविधान के द्वारा, ठीक है। तो यहाँ पर आप सभी को बताना है, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इसका करेक्ट आंसर अगर आप जनरली भी अगर नहीं भी पढ़े होंगे, अगर ऊपर ऊपर भी पढ़े होंगे तो इसका आंसर बहुत आसानी से बता दीजिएगा, क्योंकि पूजा का समानता यहाँ पर नहीं दिया गया है। तो यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, पूजा की समानता। अब देखिए जिन भी बच्चों का सात प्लस स्कोर आ रहा है उनका वेल एंड गुड है, ठीक है, बहुत ज़्यादा बढ़िया वो लोग तैयारी करके रखे हैं। जिनका सेवन से कम है, आगे दो क्वेश्चन में देखिए अगर बढ़ता है तो ठीक है, नहीं तो आपको बहुत ज़्यादा तैयारी करने का जरूरत है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर अपने सेकंड लास्ट की ओर चलेंगे। तो सेकंड लास्ट क्वेश्चन है हमारा, भारतीय संविधान के संबंध में कौन सा कथन सही है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा है यहाँ पर, भारतीय संविधान के संबंध में कौन सा कथन सही है, आप सभी को यहाँ पर ऑप्शन पढ़ लेना है। यह एक मौलिक अधिकार है, ठीक है, संविधान है, यह एक मौलिक संविधान है, यह दूसरे देशों के संविधान से प्रभावित हुआ है, यह दूसरे देशों के संविधान के बिल्कुल नकल है, उपयुक्त सभी कथन गलत है, ठीक है। आप सभी को इसका करेक्ट आंसर बताना है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ये दूसरे देशों के संविधान से प्रभावित हुआ है और बहुत सारे देशों के संविधान से कुछ कुछ चीज़ लेके यहाँ पर भारत का जो है सबसे बड़ा रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन, मतलब सबसे बड़ा लेखित संविधान जो है वो भारत का हमारा बनाया गया, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर चलेंगे, क्वेश्चन नंबर टेन पर।
जो कि हमारा लास्ट क्वेश्चन है, भारत का संविधान अपना प्राधिकार किसे प्राप्त कराता है? ठीक है, किससे प्राप्त करता है यहाँ पर आपको देखना है। भारत का संविधान अपना प्राधिकार किससे प्राप्त करता है आप सभी को बताना है। इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका करेक्ट आंसर बहुत आसान है, भारत की जनता से। ऑप्शन नंबर सी हमारा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर आप सभी लोग अगर दसों का दस प्रश्न जो अगर जो बच्चे सही करके रखे हैं वो क्वेश्चन में हमको कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देंगे, नेक्स्ट वीडियो में हम उनका नाम ले लेंगे। ठीक है, वहाँ पर स्टार्टिंग में। और जो भी बच्चों का अगर सेवन माइनस स्कोर गया है, मतलब सात से कम अगर उनका आया है, तो बिल्कुल और मेहनत कीजिए। और लगातार जितने भी सेट आ रहे हैं, polity, history, geography, physics, reasoning और मैथ का भी क्लास बहुत जल्द से जल्द शुरू किया जाएगा। और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिएगा जितने भी एयरफोर्स के बच्चे हैं। ठीक है, जय हिंद।